उत्तर प्रदेश का वाराणसी शहर, जिसे हम बनारस और काशी के नाम से भी जानते हैं, वह अपनी संस्कृति के अलावा घाटों के लिए भी जाना जाता है और इन्हीं में से एक है काशी के चौरासी घाटों में सबसे चर्चित मणिकर्णिका घाट। बताया जाता है कि ये वही घाट है जहां पर तीन सौ पैंसठ दिन तक आग जलती रहती है। कहते हैं यहां पर दाह संस्कार करवाने से व्यक्ति की आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसी कारण यहाँ पर रोजाना 200 से 300 शवों का अंतिम संस्कार होता है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस घाट का नाम मणिकर्णिका घाट क्यों पड़ा और ऐसा क्या है इस घाट में कि यहाँ पर दाह संस्कार करवाने से मोक्ष मिलता है। फ्रेंड्स, अगर आप बनारस से संबंधित सारी जानकारियाँ प्राप्त करना चाहते हैं तो मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही साथ आपको उसका लिंक ऊपर आई बटन में भी देखने को मिल जाएगा, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वाराणसी में मणिकर्णिका घाट, सिंधिया घाट और दशाश्वमेध घाट दोनों के बीच में स्थित है। इस मणिकर्णिका घाट का उल्लेख पाँचवीं शताब्दी के एक गुप्त अभिलेख में भी किया गया है और हिंदू धर्म में भी इसका बहुत ज़्यादा सम्मान है और इसी कारण हिंदुओं के लिए इस घाट को अंतिम संस्कार के लिए सबसे पवित्र माना जाता है। बताया जाता है कि मणिकर्णिका घाट को भगवान शिव ने अनंत शांति का वरदान दिया था। इस घाट की विशेषता ये है कि यहाँ की चिता की आग कभी शांत नहीं होती है, यानी यहाँ हर समय किसी न किसी का शवदाह हो रहा होता है। इस घाट को लेकर कई जनश्रुतियाँ भी हैं। एक कथा के अनुसार यहाँ पर भगवान विष्णु ने हजारों वर्ष तक इसी घाट पर भगवान शिव की आराधना की थी। विष्णु जी ने शिव जी से वरदान मांगा कि सृष्टि के विनाश के समय भी काशी को नष्ट ना किया जाए। भगवान शिव और माता पार्वती विष्णु जी की प्रार्थना से प्रसन्न होकर यहाँ आए थे। तभी से मान्यता है कि यहाँ मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो वही वहीं ऐसा भी कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने शिव पार्वती के लिए यहाँ स्नान कुंड का भी निर्माण किया था, जिसे हम मणिकर्णिका कुंड के नाम से जानते हैं। स्नान के दौरान माता पार्वती का कर्ण फूल कुंड में गिर गया, जिसे महादेव ने ढूंढकर निकाला था। देवी पार्वती के कर्ण फूल के नाम पर इस घाट का नाम मणिकर्णिका हुआ। इस घाट की एक और मान्यता है कि यहाँ भगवान शिव ने देवी सती के पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार इसी घाट पर किया था, जिस कारण से इसे महाशमशान भी कहते हैं। मोक्ष की चाह रखने वाला इंसान जीवन के अंतिम पड़ाव में यहाँ आने की कामना करता है। तो वहीं इससे जुड़ी एक और हैरान कर देनी कर देने वाली बात ये है कि यहाँ पर साल में एक दिन ऐसा भी होता है जब नगर वधू पैर में घुंघरू बांधकर यहाँ पर नृत्य करती हैं।
और ये कार्यक्रम चैत्र नवरात्र की सप्तमी की रात में होता है। महाशमशान पर अनूठी साधना की परंपरा शमशान नाथ महोत्सव का हिस्सा है। मौत के मातम के बीच वे नाचती गाती हैं और नाचते हुए वे ईश्वर से प्रार्थना करती हैं कि उनको अगले जन्म में ऐसा जीवन ना मिले। दोस्तों, ये परंपरा अकबर काल में आमेर के राजा सवाई मानसिंह के समय से शुरू होकर अब तक चली आ रही है। मान सिंह ने पंद्रह में मणिकर्णिका घाट पर एक मंदिर का निर्माण भी करवाया था। फ्रेंड्स, ऐसा कहते हैं कि जब मान सिंह ने पहली बार शमशान नाथ उत्सव करवाया था, तब महाशमशान की वजह से कोई कलाकार संगीत का कार्यक्रम प्रस्तुत करने के लिए तैयार नहीं हुआ था। तब मानसिंह ने नगर वधुओं को आमंत्रण देकर बुलवाया। वे इसे स्वीकार कर पूरी रात महाशमशान पर नृत्य करती रहीं। तब से यह उत्सव काशी की परंपरा का एक हिस्सा बन गया है, जो अब तक चला आ रहा है। फ्रेंड्स, ऐसा कहते हैं कि प्राचीन काल में माँ मणिकर्णिका की अष्टधातु की प्रतिमा इसी कुंड से निकली थी। कहते हैं कि यह प्रतिमा वर्ष भर ब्रह्मनाल स्थित मंदिर में विराजमान रहती है, परंतु अक्षय तृतीया को सवारी निकालकर पूजन दर्शन के लिए प्रतिमा कुंड में स्थित 10 फीट ऊंचे पीतल के आसन पर विराजमान कराई जाती है। इस दौरान कुंड का जल सिद्ध हो जाता है, जहां स्नान करने से मुक्ति मिलती है। मणिकर्णिका घाट में फाल्गुन माह की एकादशी के दिन चिता की राख से होली खेली जाती है। कहते हैं इस दिन शिव के रूप में विश्वनाथम बाबा अपनी पत्नी पार्वती जी का गौना कराकर अपने देश लौटे थे। इनकी डोली जब यहाँ से गुजरती है तो इस घाट के पास के सभी अघोरी बाबा लोग नाच गाने रंगों से इनका स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, इस मंदिर की एक और हैरान कर देने वाली बात यह है कि यहाँ पर सबसे पूछते हैं क्या उसने शिव के कान का कुंडल देखा। ऐसा भी कहा जाता है कि जब भी यहाँ जिसका दाह संस्कार किया जाता है, अग्निदाह से पूर्व उससे पूछा जाता है कि क्या उसने भगवान शिव के कान का कुंडल देखा। यहाँ भगवान शिव अपने औघड़ स्वरूप में सदैव ही विराजमान रहते हैं। फ्रेंड्स, मणिकर्णिका घाट के पास में ही विशालाक्षी मंदिर स्थित है, जो माता सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ भी है। फ्रेंड्स, ये थे मणिकर्णिका घाट से जुड़े हुए कुछ रहस्य जिसकी मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दी है। फ्रेंड्स, आप जब भी बनारस जाएं तब मणिकर्णिका घाट पर जाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you for watching.